तो चलिए शुरू करते हैं। तापसी समय को देख काफी शर्मा रही थी। उसे कुछ देर पहले जो पार्टी के बाहर हुआ वो सब याद आने लगा। कैसे समय ने उसे बिच पार्टी में भी परेशान किया था, वो सब सोच तापसी के गाल और भी लाल हो गए। समय तापसी के गालों पर अपनी टंग फेर उसे लिखकर butterfly you are only and only my and I am only your. कतरा कतरा मैं गिरू जिस्म पे तेरे ठहरू, कतरा कतरा मैं गिरू तुझ में ही कहीं रह लूँ। समय तापसी को पलट उसकी बेक पर होठ रख उसे लव बाइट करने लगा। तापसी कसके आंखें बंद कर सिट को स्क्रैच करने लगी। उसकी आहें सोंग में घुलने लगी। समय के कानों में म्यूजिक के साथ तापसी का कराहने की आवाज उसे और वाइल्ड होने पर मजबूर करने लगी। समय किसी बिस्ट की तरह तापसी की पीठ पर बाइट करने लगा। तापसी को समय के इस तरह काटने से दर्द हो रहा था, लेकिन उसमें हिम्मत नहीं थी कि वो समय को रोक सके। उसे समय से डर लग रहा था। ए फ्लैट आगे समय ने उसकी पूरी पीठ को लव you bite से भर दी। जहां जहां उसने बाइट की थी वहां वहां अपनी टंग फेर उसे लिक करने लगा, जिसे तापसी की चीखें कराह में बदल गई। अब उसे थोड़ी राहत मिल रही थी। जहां कुछ पल पहले उसकी दर्द से बुरी हालत हो रही थी, वहीं अब थोड़ा सुकून था। समय उसकी पीठ पर लिक करते हुए मदहोशी भरी आवाज में, दर्द मेरा दिया हुआ होगा तो उस पर महरम भी मैं ही लगाऊंगा। जान don't worry, दर्द के साथ राहत भी मिलेगी। इतना बोल समय ने तापसी को फिर से अपनी ओर पलट लिया। तापसी का पूरा चेहरा लाल टमाटर जेहा हो चुका था। सब से ज्यादा उसके होठ लाल थे। समय उसके होठ को फिर से अपने होठों से लोक कर उसे फुल वाइल्डली चूमने लगा। तापसी भी इस बार उसका साथ दे रही थी। खुद से खाली हो जाऊं, आजा तुझसे भर जाऊं, तिनका तिनका जल जाऊं, ऐसे जला दो हो। तापसी को किस करना नहीं आता था। वो समय की कॉपी करने की कोशिश कर रही थी। समय उसकी कोशिश देख तिरछी स्माइल कर उसके होठों के खिलाफ बोला, मेरे खरगोश के बच्चे को किस करना बिल्कुल नहीं आता, लेकिन कोई नहीं, उसका डेविड उसे सब सिखा देगा, वो भी प्यार से। समय तापसी को पलट खुद सिट पर लेट गया और तापसी को ऊपर बिठा लिया। उसके बाकी बचे कपड़े और खुद की पैंट पहले ही निकाल दी थी। अब दोनों पूरी तरह नेक्ड थे। इस वक्त तापसी को समय से काफी शर्म आ रही थी। वो उसे नजरें भी नहीं मिला पा रही थी। समय तापसी की कमर पकड़ उसे खुद पर झुका के सिडेक्टिव वॉइस में बटरफ्लाई किस मी। तापसी उसकी बात सुन हैरानी से आंखें बड़ी कर उसे देखने लगी। वो जीन्स पोजीशन में समय पर बेदी हुए थी। उसे महसूस कर उसकी पलकें शर्म से फिर से झुक गई। तापसी अपनी झुकी हुई पलकों से अपना सर ना में हिलाने लगी। समय को उसका इस तरह ना कर पसंद नहीं आया। उसे गुस्सा आने लगा। उसने तापसी के बालों को पीछे से मुट्ठी में भर पीछे की ओर खींचा। तापसी की दर्द भरी आह निकल गई। समय उसका चेहरा अपने करीब कर उसके गले पर अपनी टंग फेर सिडेक्टिव मगर कोल्ड वॉइस में, खरगोश के बच्चे ऐसे शमौने से कुछ नहीं होगा। किस मी बटरफ्लाई, मुझे किस करो right now, kiss me my strawberry, मुझे अपने इस स्ट्रॉबेरी जैसे होठों से फिल करो, जैसे कल मैंने किया था वैसे ही मुझे अपने इन होठों से फिल करो। समय के ऐसे टंग फेरने से तापसी की मदहोशी भरी आह निकल गई। उसके हाथ समय के सीने पर कस गए।
समय उसकी आह सुन एक्साइट होके किस्मी बटरफ्लाई किस्मी। तापसी समय के इस बार बोलने पर धीरे से अपने कैपते होत उसके गाल पर रख उसे हल्के से चुम लिया। बटरफ्लाई ऐसे नहीं जैसे मैं करता हूँ वैसे करो। समय उसकी किस देख उसकी गर्दन पर हाथ बोला। तापसी के होठ धीरे धीरे समय के चेहरे से होते हुए उसके गले पर आ गए। तापसी हल्के हल्के अपने होठ से उसके गले पर किस करने लगी जिसे समय आंखें बंद कर महसूस कर रहा था। उसने काफी मुश्किल से खुद पर कंट्रोल किया हुआ था। इस वक्त तापसी का शरीर अपने ऊपर देख अपने आप को कंट्रोल कर पाना नामुमकिन के बराबर था, फिर भी उसने किया हुआ है। समय आंखें बंद किए हुए अपने दोनों हाथ से तापसी की कमर पीठ से हिला रहा था। आह! समय आंख खोल तापसी की गर्दन पकड़, शैतान आप काट क्यों रही हो? मैंने क्या किया? आपने तो कहा मैं आपको किसी करूँ जैसे आप करते हो, आप तो ऐसे ही किसी करते हो। आपने भी कल मुझे यहाँ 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 काटा है, देखो अभी भी निशान है। तापसी अपने गले कोलबोन सिनेपेट पर इशारा कर बोली, और मैंने तो आपको सिर्फ एक बार काटा, फिर भी आप मुझे दांत रहे हो। तापसी अपने होठों को पाउट बना के मुंह फुला के बोली। समय उसकी मासूमियत देख उसके दोनों गालों पर बारी बारी बाइट कर मेरी खरगोश बदला ले रही है। तापसी ना में सर हिला के समय को अपनी टिमटिमाती आंखों से देखने लगी। समय तुरंत पलट उसे फिर से सिट पर लेता के खुद उसके ऊपर आके एक और बार उसके होठों पर अपने होठ रख दिए। इस बार समय पहले से भी वायलद होके तापसी को किस करने लगा। वो लगभग तापसी के होठों को अपने मुंह से निगल रहा थे। कार में म्यूजिक अभी भी चल रहा था। पैरों में तन पे तेरे ठहरू अंगों पे तेरे, गहरी जो ख्वाहिश तेरी उनमें डूबा दो। पच्चीस मिनट लंबी किस कर समय उसके गले से कोलबोन पर आ गया। समय की किस बाइट से तापसी की कराहने की आवाज पूरे कार में गूंजने लगी। ना याद तेरी तुझको ना याद मुझे हूँ मैं, आ मुझको पहन ले तू आ तुझको ओढ़ लूँ मैं, कतरा कतरा मैं गिरू जिस्म पे तेरे ठहरू, कतरा कतरा मैं गिरू तुझ में ही कहीं रह लूँ। समय उसके कोलबोन से होते हुए उसे सीने से प्यार कर उसके पेट पर आ गया। समय उसके मुलायम पेट पर थोड़ी देर अपना सर रख उसके ऊपर लेट गया। तापसी समय का कब से सांत देख उसके बालों में हाथ फेर के बोली, आपको नींद आ रही है? समय नहीं। तापसी तो फिर आप ऐसे क्यों लेट गए? समय सर उठा के उसके मासूम चेहरे को अपने हाथों में भर एक बात पूछूं। पूछिए, तापसी ने कहा। समय उसकी आंखों में देख, बटरफ्लाई तुम मुझसे ज्यादा प्यार करती हो या अपने भाई से? तापसी समय का सवाल सुन अपनी टिमटिमाती आंखें झपका के आप दोनों से मैं आप दोनों से प्यार करती हूँ। समय ना में सर हिला के ऐसे नहीं बच्चा, हम दोनों में से एक को चुनो। तापसी समय के चुनने वाली बात सुन ऐसे कैसे चुनूं, आप दोनों ही क्यूटी से प्यार करते हो, दादा ने मुझे बचपन से उन बुरे वाले अंकल से प्रोटेक्ट किया है। वो अंकल हमेशा दादा को आके मारते थे, उनको मेरे बारे में पूछते थे, फिर भी दादा ने कुछ नहीं बताते और उनकी मार चुपचाप खा लेते। और आप भी क्यूटी को प्यार करते हो, उसे अपने हाथों से तैयार करते हो, खाना खिलाते हो। वरुण भाई कहते हैं आप क्यूटी को और दादा को उस गंदे अंकल से बचाओगे। वो बुरे अंकल क्यूटी को उसके दादा से दूर ले जाना चाहते हैं। समय तापसी के मुंह से किसी अंकल का जिक्र सुन उसका चेहरा शक हो गया, उसकी आंखें ठंडी हो गई। उसने तापसी का चेहरा हाथों में पकड़ बोला, कोई तुम्हें कहीं नहीं ले जाएगा, अब तुम समय मल्होत्रा की हो, उसका जुनून उसकी सनक हो, जो भी मेरे जुनून को मुझसे दूर करने की सोचेगा भी तो मैं उसकी जान निकाल लूंगा, उसे मौत से बतर सजा दूंगा जो उनकी सोच से हजार गुना दर्दनाक होगी। तापसी समय की बात सुन अंदर तक सिहर उठी। वो बिना कुछ बोले समय के सीने से लग गई। समय उसे थोड़ी देर बाहों में भर ऐसे ही उस पर लेट गया। दूसरी ओर वरुण राघव समुद्र के पास चलने लगे। दोनों ने जूते निकाल दिए थे। दोनों रेत पर चलते हुए समुद्र को देख रहे थे। राघव पानी में उठती लहरें को देखते हुए बोला, बोस कितने किस्मत वाले हैं, उनको कितनी प्यारी लड़की मिली है। हमारी मैडम बहुत मासूम है, बिल्कुल किसी मासूम बच्चे जैसी। वरुण उसकी बात सुन ऐसे ही रेत पर बैठ के बोला, मेरी क्यूटीपाई सच में मासूम है, उसने आज से पहले कभी बाहर की दुनिया नहीं देखी। आज से तिल साल पहले उसने बाहर की दुनिया में अपना पहला कदम रखा। जन्म लेते ही पाँच साल समय ने उसे विला में कैद कर दिया, दुनिया की नजरों से छुपा के बड़ा किया। उसके बाद बाकी के इलेवन साल राहुल उसे समय से दूर ले जाके उसे बेज कैंप में अपने साथ बड़ा किया। उसने भी तापसी को उस कैंप में कैद कर दिया था, लेकिन समय के कैद करने में और राहुल का कैद करने जमीन आसमान का फर्क था। राहुल ने उसे कैंप में रखा क्योंकि वो उसे किसी से बचाना चाहता था और समय तापसी को दुनिया से छुपा के अपने कैद में रखना चाहता था। राहुल कभी तापसी को कैद नहीं करना चाहता था, वो चाहता था उसकी छोटी दुनिया देखे, लोगों से मिले, सबको जाने। जबकि समय तापसी के लिए ओवर पजेसिव था और आज भी है और बचपन से ज्यादा है। राघव वरुण की बात सुन हैरान होके, क्या उन दोनों ने मैडम को कभी दुनिया नहीं देखने दी? वरुण ना में सर हिला के उन दोनों ने तापसी को कभी बाहर की दुनिया नहीं देखने दी। राहुल तो कभी कभी उसे बाहर भी ले जाता, लेकिन सिर्फ कैंप के मैदान तक। लेकिन समय उसे ने तो बचपन के पाँच साल में एक बार भी विला के बाहर कदम नहीं रखने दिया। पाँच साल उस मासूम के लिए बिल्कुल ऐसे थे जैसे किसी पंछी को पिंजरे में कैद रखना। उसमें फर्क सिर्फ इतना था कि वो पिंजरा सोने का था, जहां दुनिया का सारा सुख तो था लेकिन बाहर जाने की, पंख फैलाने की आज़ादी नहीं।
समय ने उसे बटरफ्लाई नाम जरूर दिया, लेकिन कभी उसके पर नहीं फैलाने दिए। जब तापसी सोलह साल की हुई तब राहुल को मजबूरी में उसे मेरे पास भेजना पड़ा और मैंने उसे इस दुनिया में पहला कदम रखने को आज़ादी, बाहर के लोगों से मिलने की छूट दी, कॉलेज जाना शुरू करवाया। लेकिन ये खुशी भी उसके पास ज़्यादा देर नहीं रही। जीन्स खतरे से राहुल उसे बचा के मेरे पास भेजा, वो खतरा यहाँ भी आ गया। वरुण बोलते बोलते चुप हो गया। राघव उसे चुप देख बोला, फिर फिर क्या हुआ, ऐसा कौन सा खतरा है जिसे आप दोनों मैडम को बचाने की इतनी कोशिश कर रहे हो? उसका सवाल सुन वरुण गहरी सांस लेके बोला, मिस्टर रंजीत सिंघानिया। राघव नाम सुन रंजीत सिंघानिया, ये नाम मुझे सुना सुना क्यों लग रहा है, वैसे इसका और मैडम का क्या कनेक्शन है और ये है कौन? वरुण माफिया वर्ल्ड का बाप जिसके नाम से पूरा इंडिया डरता है वो है रंजीत राय सिंघानिया, तापसी राहुल का बायोलॉजिक बाप। वरुण के मुंह से नाम सुनते ही राघव को जैसे चार सौ चालीस वोल्ट का झटका लगा। उसकी आंखें सोकत से फटी की फटी रह गई। अब समुद्र की लहरों के अलावा वहां सन्नाटा हो गया। राघव अभी भी सोकत था। वरुण अपनी आंखें बंद कर रेत पर वैसे ही लेट गया। समय की कार में समय तापसी के बीच में आगे कुछ नहीं हुआ। समय ने पहले तापसी को कपड़े पहनाए, फिर खुद पहन वरुण को मैसेज किया। वरुण को मैसेज मिलते ही राघव के साथ कार में वापिस आ गया। राघव इस बार पैसेंजर सीट पर जाके बैठ गया। वरुण ड्राइवर करने लगा। राघव इस वक्त इतना सोकद में था कि उसे कार चलाने की भी हिम्मत नहीं थी। थोड़ी देर में उनकी कार विला के बाहर आके रुकी। अब तक तापसी समय की गोद में ही सो चुकी थी। समय तापसी को ऐसे ही उठा के कार से बाहर निकलते हुए बोला, फिफ्टीन मिनट में तुम तीनों स्टडी रूम में चाहिए। समय तापसी को लेके सीधा विला में चला गया। वरुण ने उसे जाते देख फोन निकाल राहुल को मैसेज कर दिया। राहुल भी विला में ही था। राहुल इस वक्त अपने रूम में सोफे पर अपना सर पकड़ के बैठा था। उसके सामने बिस्तर पर वानी लेती हुई थी जो शायद सो चुकी थी। उसकी आंखें ज्यादा रोने से सुजी हुई थी, गालों पर भी आंसू के निशान बने हुए थे। राहुल एक टक वानी के चेहरे को देख गहरी सोच में डूबा हुआ था। उसी वक्त उसका फोन वाइब्रेट हुआ। राहुल फोन निकाल मैसेज पर तुरंत कमरे से निकल गया। उधर समय के रूम में समय जैसे ही तापसी को बिस्तर पर लेटा के खड़ा होने लगा, उसी वक्त तापसी की आंखें खुल गई। तापसी आंखें मलते हुए बैठ के बोली, आप कहाँ जा रहे हैं? आप मत जाना, क्यूटी को अकेले डर लगता है। समय उसकी बात सुन उसके पास बैठ उसे फिर से गोद में बिठा के बोला, मैं कहीं नहीं जा रहा, तुम सो जाओ, मैं यही हूँ तुम्हारे पास। उधर समय के रूम में समय जैसे ही तापसी को बिस्तर पर लेटा के खड़ा होने लगा, उसी वक्त तापसी की आंखें खुल गई। तापसी आंखें मलते हुए बैठ के बोली, आप कहाँ जा रहे हैं? आप मत जाना, क्यूटी को अकेले डर लगता है। समय उसकी बात सुन उसके पास बैठ उसे फिर से गोद में बिठा के बोला, मैं कहीं नहीं जा रहा, तुम सो जाओ, मैं यही हूँ तुम्हारे पास। समय तापसी को गोद में लिए हुए बैठा गया। थोड़ी देर में तापसी फिर से सो गई। वो पहले ही गहरी नींद में थी, इसलिए जल्दी सो गई। समय उसे अच्छे सुला के उसके सर को चुम चारों ओर पीलो रख कमरे में डिम लाइट कर बाहर निकल गया। स्टडी रूम। राघव, राहुल, वरुण पहले से वहां आ चुके थे। तीनों समय के आने का इंतजार कर रहे थे। थोड़ी देर में समय भी वहां आ गया। समय आते ही सीधा अपनी चेयर पर बैठ गया। उसके चेहरे पर इस वक्त कोई एक्सप्रेशन नहीं थे। आज उसका चेहरा पहले की तरह इमोशनलेस शक था। उसके आते ही राघव जाके उसके पीछे हाथ फोल्ड कर खड़ा हो गया। वरुण राहुल समय के सामने जाके खड़े हो गए। समय बिना बात गोल घुमाए सीधा पॉइंट पर आके शक आवाज में, तुम्हारे पास एक मौका है सब सच बताने का। कौन है वो और वो क्यों पड़ा है मेरी बटरफ्लाई के पीछे, उसका क्या लेना देना है बटरफ्लाई से पिछले थर्टीन साल पहले का सच क्या है, मुझे सब सच बताओ। ये आखिरी मौका है तुम्हारे पास मेरे दोस्त वापिस बनने का, मेरा भरोसा वापिस हासिल करने। राहुल समय की आखिरी मौके वाली बात कसके आंखें बंद कर थोड़ी देर खामोशी से सर झुका के खड़ा रहा। थोड़ी देर खामोशी के बाद राहुल हिम्मत जुटा के वरुण का हाथ पकड़ समय की ओर देख बोला, रंजीत राय सिघानिया। राहुल वो नाम लेके चुप हो गया। वो नाम लेते वक्त उसका पूरा शरीर कांप रहा था। उसकी आंखें भी नाम लेते वक्त हल्की लाल थी। उसके ने जो हाथ वरुण का पकड़ा था उस पर भी उसकी पकड़ कस गई, जो समय को भी महसूस हो रहा था। समय ने जैसे ही नाम सुना उसकी आंखें और कोल्ड हो गई, उसका ओरा डार्क हो गया। समय नाम दोहरा के रंजीत राय सिघानिया। समय के पीछे खड़ा राघव बोला, कल तक उसकी इंफॉर्मेशन आपके सामने होगी। समय राहुल की ओर देख कोल्ड वॉइस में आगे। राहुल के अंदर बिल्कुल भी हिम्मत नहीं थी कि आगे कुछ बोल सके। वरुण राहुल के डर को समझते हुए आगे आके बोला, रंजीत राय सिघानिया क्यूटी और राहुल का बायोलॉजिकल बाप है। वो क्यूटी के पीछे पड़ा है, क्यों पड़ा है वो हमें नहीं पता, सिर्फ इतना पता है उसे क्यूटी चाहिए। उसे बचाने के लिए राहुल उसे थर्टीन साल पहले यहाँ से लेके गया था और वापिस भी क्यूटी को उसे बचाने के लिए आया है। मैंने उसे तुम्हारे पास वापिस इसलिए लाया क्योंकि एक तुम ही हो जो उससे बचा सकता है। समय वरुण की बात सुन हैरान तो हुआ, लेकिन उसने हैरानी अपने चेहरे पर नहीं आने दी। उसका चेहरा अभी भी इमोशनलेस था। वो राहुल को देख रहा था। राहुल उसकी नजरें खुद पर देख गहरी सांस लेके हिम्मत जुटा के कहा, आज मैं तुझे सब कुछ बताऊंगा, कुछ भी तुमसे नहीं छुपाऊंगा, सारा सच तुम्हारे सामने रखूंगा। उधर समय के रूम में समय जैसे ही तापसी को बिस्तर पर लेटा के खड़ा होने लगा, उसी वक्त तापसी की आंखें खुल गई। तापसी आंखें मलते हुए बैठ के बोली, आप कहाँ जा रहे हैं? आप मत जाना, क्यूटी को अकेले डर लगता है। समय उसकी बात सुन उसके पास बैठ उसे फिर से गोद में बिठा के बोला, मैं कहीं नहीं जा रहा, तुम सो जाओ, मैं यही हूँ तुम्हारे पास। समय तापसी को गोद में लिए हुए बैठा गया। थोड़ी देर में तापसी फिर से सो गई। वो पहले ही गहरी नींद में थी, इसलिए जल्दी सो गई। समय उसे अच्छे सुला के उसके सर को चुम चारों ओर पीलो रख कमरे में डिम लाइट कर बाहर निकल गया। Study room. Raghav, Rahul, Varun पहले से वहां आ चुके थे। तीनों समय के आने का इंतजार कर रहे थे। थोड़ी देर में समय भी वहां आ गया। समय आते ही सीधा अपनी चेयर पर बैठ गया। उसके चेहरे पर इस वक्त कोई एक्सप्रेशन नहीं थे। आज उसका चेहरा पहले की तरह इमोशनलेस शक था। उसके आते ही राघव जाके उसके पीछे हाथ फोल्ड कर खड़ा हो गया। वरुण राहुल समय के सामने जाके खड़े हो गए। समय बिना बात गोल घुमाए सीधा पॉइंट पर आके शक आवाज में, तुम्हारे पास एक मौका है सब सच बताने का। कौन है वो और वो क्यों पड़ा है मेरी बटरफ्लाई के पीछे, उसका क्या लेना देना है बटरफ्लाई से पिछले थर्टीन साल पहले का सच क्या है, मुझे सब सच बताओ। ये आखिरी मौका है तुम्हारे पास मेरे दोस्त वापिस बनने का, मेरा भरोसा वापिस हासिल करने। राहुल समय की आखिरी मौके वाली बात कसके आंखें बंद कर थोड़ी देर खामोशी से सर झुका के खड़ा रहा। थोड़ी देर खामोशी के बाद राहुल हिम्मत जुटा के वरुण का हाथ पकड़ समय की ओर देख बोला, रंजीत राय सिघानिया। राहुल वो नाम लेके चुप हो गया। वो नाम लेते वक्त उसका पूरा शरीर कांप रहा था। उसकी आंखें भी नाम लेते वक्त हल्की लाल थी। उसके ने जो हाथ वरुण का पकड़ा था उस पर भी उसकी पकड़ कस गई, जो समय को भी महसूस हो रहा था। समय ने जैसे ही नाम सुना उसकी आंखें और कोल्ड हो गई, उसका ओरा डार्क हो गया। समय नाम दोहरा के रंजीत राय सिघानिया। समय के पीछे खड़ा राघव बोला, कल तक उसकी इंफॉर्मेशन आपके सामने होगी। समय राहुल की ओर देख कोल्ड वॉइस में आगे। राहुल के अंदर बिल्कुल भी हिम्मत नहीं थी कि आगे कुछ बोल सके। वरुण राहुल के डर को समझते हुए आगे आके बोला, रंजीत राय सिघानिया क्यूटी और राहुल का बायोलॉजिकल बाप है। वो क्यूटी के पीछे पड़ा है, क्यों पड़ा है वो हमें नहीं पता, सिर्फ इतना पता है उसे क्यूटी चाहिए। उसे बचाने के लिए राहुल उसे थर्टीन साल पहले यहाँ से लेके गया था और वापिस भी क्यूटी को उसे बचाने के लिए आया है। मैंने उसे तुम्हारे पास वापिस इसलिए लाया क्योंकि एक तुम ही हो जो उससे बचा सकता है। समय वरुण की बात सुन हैरान तो हुआ, लेकिन उसने हैरानी अपने चेहरे पर नहीं आने दी। उसका चेहरा अभी भी इमोशनलेस था। वो राहुल को देख रहा था। राहुल उसकी नजरें खुद पर देख गहरी सांस लेके हिम्मत जुटा के कहा, आज मैं तुझे सब कुछ बताऊंगा, कुछ भी तुमसे नहीं छुपाऊंगा, सारा सच तुम्हारे सामने रखूंगा। राहुल उस रात को याद कर। मोम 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 आप हमें छोड़ के नहीं जा सकती। मोम मोम आप सुन रही है, आप अपने राहुल और क्यूटी को छोड़ के नहीं जा सकती। मोम उठ जाना, आप ठीक हो जाओ, मैं आपके बिना जी नहीं पाऊंगा, मर जाऊंगा। राहुल तापसी की माँ का नाम बताना भूल गई, उनका नाम यामिनी था। यामिनी जो अपनी आखिरी सांस ले रही थी, उसने राहुल की आवाज़ सुन अपनी नम आंखों से अपने बेटे को देख बड़ी मुश्किल से बोल पाई, र राहुल में मेरे बच्चे, तू ऐसे हिम्मत नहीं हार सकता, तो तुझे अभी अपनी बहन के लिए जीना है। वो उसे आने वाले खतरे से बचाना है, मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है। राहुल अपनी माँ की बात सुन रोते हुए बोला, नहीं मोर, आपको कुछ नहीं होगा, आप हमें छोड़ के कहीं नहीं जाएगी, मैं आपको बचा लूंगा। अभी थोड़ी देर में समय आता होगा, वो आपको बचा लेगा मोर, आपको कुछ नहीं होगा। यामिनी लंबी लंबी सांसें लेके अपना कांपता हुए था राहुल के चेहरे पर रख बोली, राहुल मेरे बच्चे मेरी बात ध्यान से सुन, मेरे पास ज्यादा वक्त नहीं है, मैं समय के आने तक जिदा नहीं बचूंगी, इसलिए तू मेरी बात सुन। तू मेरा बहादुर बच्चा है, मैं जानती हूँ तू अकेले अपनी बहन को उस खतरे से बचा सकता है। मैं तुझे एक ऐसा सच बताने वाली हूँ जिसे सुन शायद तुम मुझसे नफरत करो, लेकिन वो सच तुम्हारा जानना जरूरी है। मैं तुम्हें पूरा नहीं बता पाऊंगी, लेकिन इतना जरूर बताऊंगी कि तुम उसे पूरा सच पता लगा सको। राहुल, तुम्हारे असली पिता अधीर नहीं है, तुम्हारे असली पिता का नाम रंजीत राय सिघानिया है, वो अच्छे इंसान नहीं है। यामिनी बोलते बोलते लंबी लंबी सांसें लेने लगी, मशीनों की आवाज भी तेज हो गई। बेटा वो तापसी को लेने आए हैं, उनको पता चल चुका है कि तुम दोनों उनका खून हो, वो तापसी को लेने आए हैं, तुम उनको तापसी तक आने मत देना, वो अच्छे नहीं है, तुम तापसी को लेके यहाँ से दूर चले जाओ अभी के अभी। समय को बताने की कोशिश मत करना, उसके आसपास के लोग रंजीत से मिले हुए हैं, समय अभी छोटा है, वो अभी उन सबका सामना नहीं कर सकता, इसलिए तुम उसके आने का इंतजार मत करो। तापसी को लेके चले जाओ, वो तापसी को मार डालेगा, तापसी को बचाओ, तापसी के पास एक ऐसी चीज है जो उसे चाहिए, वो उसे नहीं मिलनी चाहिए, चले जाओ, तापसी को बचाओ। यामिनी ने आखिरी शब्द बोलते बोलते अपनी आखिरी सांस ली, उसके आखिरी शब्द भी तापसी के लिए थे। राहुल इतना बोल जोर से रो पड़ा, उसके पैर लटका गए, वो धम से जमीन पर बैठा गया। वरुण उसे संभालते हुए उसके साथ घुटनों पर बैठ गया। समय राहुल की सारी बात सुन अपनी चेयर से खड़ा होके उसके पास आके घुटनों पर बैठ उसे बिना कुछ बोले तुरंत सीने से लगा लिया। राहुल भी समय को कसके पकड़ और तेज रो पड़ा। समय की आंखों में आंसू नहीं थे, लेकिन गुस्सा साफ नजर आ रहा था, उसकी आंखें इस वक्त पूरी लाल थी। राहुल समय को टाइटली पकड़ रोते हुए बोला, तू क्यों नहीं आया, क्यों क्यों क्यों, आखिरी क्यों? राहुल चिल्ला के बोला, तुम उस वक्त आ जाता तो सब ठीक हो जाता, मेरी मोम आज जिदा होती, तुझे तेरी बटरफ्लाई से इतने साल दूर नहीं रहना पड़ता। क्यों तूने हमें अकेला छोड़ दिया, उस वक्त तू आ जाता तो मेरी मोम बच जाती, मुझे तेरी जरूरत थी, तूने तो वादा किया था ना, जब भी हमें तुम्हारी जरूरत होगी तू हमेशा हमारे साथ रहेगा, हमें कुछ नहीं होने देगा, सब ठीक कर देगा, लेकिन तू नहीं था, तूने कुछ ठीक नहीं किया, सब बिगड़ गया। राहुल समय से अलग होके बोला, तुझे पता है सारे डॉक्टर ने बोल दिया था कि मोम नहीं बचेगी, वो मर जाएगी, लेकिन मुझे भरोसा था कि तू आएगा, तेरे आते ही सब ठीक हो जाएगा, तू मोम को बचा लेगा, तू सब ठीक कर देगा, तू कुछ गलत नहीं होने देगा, लेकिन तू नहीं आया। मेरा भरोसा तुझ पे जो विश्वास था वो सब एक पल में टूट गया। मैं और मेरी क्यूटी अकेले हो गए। मेरे चाचा ने हमारी सारी प्रॉपर्टी छीन ली, हमें दर दर की ठोकरें खाने छोड़ दिया।
जब मुझे तेरी सबसे ज्यादा जरूरत थी तू नहीं था मेरे पास, मैं अकेला था समय, बिल्कुल अकेला। मेरे पास खाने के लिए पैसे नहीं थे, रहने के लिए घर नहीं था। तेरी बटरफ्लाई उस दिन अनाथ हो गई, उसे भी तेरी जरूरत थी। उसे भूख लगती तो रोती, तुझे बुलाती, तेरा नाम लेती, बार बार अपने डेविड को याद करती। तुझे पता है तेरी बटरफ्लाई ने एक महीने तक रुखी सुखी रोटी खाई है। मेरे पास पैसे नहीं थे, मैंने लोगों का सामान उठा के उनके जुटे पुलिस कर जो पैसे मिलते उसे उसके लिए रुखी सुखी रोटी लाता और वो मासूम खा भी लेती। दिन को रेलवे स्टेशन पर रहते, रात को जहां जगह मिलती वहां सो जाते। एक रात बहुत तेज बारिश हो रही थी, जहां हम इतने दिन सो रहे थे वहां पानी भर चुका था। मेरे पास वहां से दूसरी जगह ढूंढने के अलावा कोई रास्ता नहीं था। उस काली रात तेज बारिश में मैं क्यूटी को लेके रास्ते पर चल रहा था इस उम्मीद में कि कोई जगह मिल जाए रात बिताने के लिए। तब शायद उस ऊपर वाले को भी टस आ गया और मुझे एक मिलिट्री की गाड़ी दिखी। मैंने हिम्मत कर उनके पास जाके मदद मांगी। उन्होंने मुझे मिलिट्री ज्वाइन करने को कहा और मैंने भी बिना कुछ बोले उनकी बात मान ली और कर ली मिलिट्री ज्वाइन। मेरे पास दूसरा कोई रास्ता नहीं था। मेरी बहन के लिए उसे खाना खिलाने, उसे सेफ रखने, उसे रास्ते पर सोने से बचाने मुझे वो करना पड़ा। मैंने बाकी के थर्टीन साल उस मिलिट्री आर्मी में निकाले। वहां पर मेरी क्यूटी की पढ़ाई हुई। मैंने और मेरे कुछ साथी ने उसे पढ़ाया। उन लोगों ने मेरे साथ उस वक्त दिया जब तू नहीं था। समय उसकी सारी बात सुन गुस्से में हाथ की मुट्ठी बंद कर अपनी लाल हो चुकी आंखों से उसे देख बोला, मैं नहीं था तो तुझे अंकल के पास जाना था, वो तो यही थे, वरुण था, उसके मोम डैड थे, तू उसके पास चला जाता, मेरे आने तक वो तुझे क्यूटी को संभाल लेते। वरुण ने उदास होके बीच में कहा, सॉरी समय उस वक्त में भी नहीं था, मैं न्यूक गया था। उस रात मोम पर फोन आया था, मेरे नाना जी को हॉस्पिटल लेके गए थे और मोम काफी रो रही थी, इसलिए मोम डैड मुझे लेके न्यूयॉर्क चले गए। सॉरी समय मुझे माफ कर दे। वरुण ने उदास होके बीच में कहा, सॉरी समय उस वक्त में भी नहीं था, मैं न्यूक गया था। उस रात मोम पर फोन आया था, मेरे नाना जी को हॉस्पिटल लेके गए थे और मोम काफी रो रही थी, इसलिए मोम डैड मुझे लेके न्यूयॉर्क चले गए। सॉरी समय मुझे माफ कर दे। उसकी बात सुन समय ने लंबी सांस लेकर कहा, तो मेरे अंकल तो थे, तुझे उनके पास जाना चाहिए था, वो तेरी मदद करते, मेरी बटरफ्लाई को संभालते। राहुल नहीं जा सकता था, मोम ने मरते वक्त कहा था तुझसे जुड़े लोग उसे मिले हुए हैं और मैं उस वक्त तेरे और वरुण के अलावा किसी पर भरोसा नहीं कर सकता था। समय को इस वक्त खुद पर बहुत गुस्सा आ रहा था। उसका मन कर रहा था वो सब कुछ जला दे जिसने उसकी बटरफ्लाई को उसे इतने साल दूर किया, उस हर इंसान को जान से मार दे।
उसे सबसे ज्यादा गुस्सा इस वक्त खुद पर आ रहा था जब उसके दोस्त को, उसके बच्चे को उसकी जरूरत थी, वो उसके पास नहीं था। वो सोच रहा था कि क्यों उस वक्त वो वहाँ नहीं था, उसने क्यों अपनी बटरफ्लाई को खुद से दूर किया। वो नहीं जाता तो ये सब नहीं होता, उसकी बटरफ्लाई उसके पास होती, उसे इतने साल अकेले गुस्से नफरत की आग में जलना नहीं पड़ता। समय ने मन ही मन ठान लिया था कि अब वो इस बात का पूरा पता लगाएगा, जो भी इसके पीछे है वो किसी को नहीं छोड़ेगा, उसे जुड़े हर इंसान को खौफ से भी खौफनाक मौत देगा, वो भी ऐसी कोई सोच भी नहीं सकता। समय ने राहुल को फिर से गले से लगा के बोला, तुझे उस वक्त जाना नहीं चाहिए था, मेरे आने का इंतजार करना था, मैं आके सब संभाल लेता। राहुल आंखें बंद कर उसका सट कस के पकड़ कर बोला, नहीं कर सकता था, इंतजार नहीं था टाइम, मेरे पीछे उसके आदमी पड़े हुए थे, उस वक्त में अगर तेरा इंतजार करता तो शायद मैं अपनी बहन को भी खो देता। समय गहरी सांस लेके उसके सर को सहला के सीरियस टोन में बोला, जो हुआ वो तो मैं नहीं बदल सकता, लेकिन एक बात का वादा जरूरत कर सकता हूँ कि जो कोई भी इस सब के पीछे है मैं उस हर एक इंसान को खौफ से खौफनाक मौत दूंगा। जिसने भी मेरी बटरफ्लाई को मुझसे दूर करने की कोशिश की है मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। अब तक लोगों ने सिर्फ समय मल्होत्रा का गुस्सा देखा है, अब उसका बदला देखेंगे, उसकी सनक की जुनूनियत देखेंगे। मेरे गुस्से से बुरी है मेरी सनक, मेरा वो रूप सामने आएगा जिसके नाम तक से पूरा अंडरवर्ल्ड कांपता है। राहुल उसकी बात सुन रुआसी आवाज में, मेरी क्यूटी को बचा लेना समय, उसे बचा लेना, वो आदमी उसे ले जाएगा, वो उसे मार डालेगा, मेरी बहन को बचा लेना, मैं उसके बिना जी नहीं सकता, वही मेरी दुनिया, मेरे जीने की वजह है। प्लीज समय उसे बचा लेना, उसे कुछ मत होने देना, मैं उसके बिना नहीं जी पाऊंगा, प्लीज मेरी बहन को बचा लेना, वही मेरा सब कुछ है, उसके बिना मैं अनाथ हो जाऊंगा, प्लीज समय उसे बचा लेना, मेरी क्यूटी को बचा लेना। राहुल समय के गले में चेहरा छुपा के रोते हुए ये सब बोले जाता। राहुल इस वक्त बिल्कुल टूट चुका था, उसकी सारी हिम्मत टूट चुकी थी। अपने माँ बाप के मौत पर जीतना उसने खुद को संभाला, अपनी बहन को अकेले बड़ा किया, जितनी मुश्किल का सामना किया वो सब आज आंसू बन बाहर आ रहा था। जितना वो उस हर पल नहीं रोया जब उस पर मुसीबतें आ रही थी, उतना वो आज रो रहा है। उसने जो इतने सालों से हिम्मत जुटा के रखी थी वो सब अब नहीं रही। उसने समय के आगे घुटने टेक दिए। वरुण उसे इस तरह रोता देख उसकी आंखें भी भर आई, वो भी समय से लिपट रो पड़ा। राहुल वरुण दोनों ही बच्चों की तरह समय से पूरी तरह लिपट के रो रहे थे। समय दोनों को संभालते संभालते वही बैठ गया। राघव जो ये सब देख सुन रहा था उसे भी राहुल का रोना देखा नहीं गया। वो खुद एक अनाथ है, उसे इसका दर्द तकलीफ अच्छे से पता है। वो भी आके वरुण राहुल की तरह समय से चीपक गया। समय उन तीनों को देख अपना सर ना में हिला दिया, जैसे केस रहा हो, इनका कुछ नहीं हो सकता। समय यूं ही कुछ देर बैठा रहा जब तक वो तीनों शांत ना हो जाए। अभी भी वो तीनों सबक रहे थे। उसी वक्त किसी की मीठी सी आवाज उन सबके कानों पर पड़ी जो केस रही थी, आप सब डेविड को हगी करके क्यों बैठे हो। जैसे ही समय ने आवाज सुनी वो सकपका गया। उसने तुरंत तीनों लड़कों को अलग कर खड़ा हो गया। समय अपना सट बाल थिक कर पीछे मुड़ा जहां उसकी छोटी सी बटरफ्लाई खड़ी हुई थी जो उसे ही अपनी टिमटिमाती आंखों से देख रही थी जिसमें अभी भी नींद थी। तापसी के बाल थोड़े बिखरे हुए थे। वो कार्टून प्रिंट वाली टिस्ट और सोट में काफी क्यूट लग रही थी। अपने छोटे हाथों से आंखें मलते हुए समय की ओर देख बोली, डेविड बोलो ना, ये सब आपको हगी क्यों रहे थे? समय तापसी का सवाल सुन चुप रहा। उसे समझ नहीं आ रहा था वो क्या जवाब दे। तापसी नीचे बैठे अपने भाई को देख बोली, दादा आप ही बताओ, आप डेविड से क्यों चिपके हुए थे? कहीं आप डेविड से किसी तो नहीं मांग रहे थे? जैसे डेविल मुझे करते हैं हगी के बाद कहीं आप तीनों भी उनसे किसी नहीं मांग रहे थे? समय उसकी इस बात पर बिल्कुल स्पीचलेस हो गया। वो आंखें सिकुड़ कर तापसी को देखता रहा। राहुल, वरुण, राघव तापसी की आवाज सुन पहले खुद को शांत किया। राहुल ने अपने आंसू पोंछ खड़ा होके बोले, नहीं मेरी क्यूटीपाई, हम तुम्हारे डेविड से कोई किस नहीं मांग रहे थे, हम तो तुम्हारे डेविड के गले लग बातें कर रहे थे। तापसी अंदर आते हुए बोली, बातें तो दूर से भी होती है दादा, आप डेविड की गोदी में क्यों बैठे थे? दरअसल बात ऐसी है कि जब तापसी अंदर आई तब राहुल समय की गोद में चढ़ा हुआ था। वरुण राघव ने समय को दोनों साइड से पकड़ा हुआ था। समय तापसी को तुरंत अपनी बाहों में भर उसे गोद में उठा के अपनी चेयर पर जाके बैठ गया। तो आगे क्या होने वाला है, आपका क्या कहना है, कमेंट करके जरूर शेयर करें। सो, अभी कहानी जारी रहेगी। So don't forget to share your review and comment your best part of an story. और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कृपया इसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी नई कहानी पहले पा सकें। And if you like my story so comments your feelings with heart emoji. तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो, तब तक के लिए राधे राधे।
इस वीडियो को लाइक करें, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन जरूर प्रेस करें हमारी न्यू वीडियो सबसे पहले देखने के लिए। सब्सक्राइब करने के बाद ना घंटी बजा देना ताकि जब भी मैं कोई न्यू वीडियो अपलोड करूं तो तुम्हारे फोन की घंटी भी बजे।